मैंने एक हफ़्ता पहले एक वीडियो अपलोड करी थी बिग स्कैम एक्सपोज के नाम से। तो आपके हिसाब से इस पूरी लड़ाई में कौन सही है, कौन गलत है? नहीं, सिर्फ़ ये नहीं बोलना है कि आप प्रॉपर लॉजिकली ये बताना है कि अगर मैं सही हूँ तो क्यों हूँ और अगर मैं गलत हूँ तो क्यों हूँ।
मेरा ये जो ओपिनियन है ना, वो मेरे भाई के भी एक्सपीरियंस पे बेस्ड है, ना कि जस्ट मैं आपका या किसी और का व्यू देख कर आई हूँ। बेसिकली मैंने इसको बहुत करीब से देखा है, क्योंकि जब हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ में थे, अभी मैं यूपीएससी कर रही हूँ यहाँ पर तो जब हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ में थे तो मेरे भाई को भी ऐसे लोगों ने अप्रोच किया था, मुझे भी कई बार अप्रोच किया था।
वहाँ पे आपने देखा होगा किस तरीके से मोटिवेट किया जाता है, कैसे एक इंसान को
एक अलग सा ही इन्वायरमेंट क्रिएट कर दिया जाता है कि आपको समझ में ही नहीं आएगा कि क्या गलत है, क्या सही है। वो इतने कॉन्फिडेंट हो गए, स्पेशली एक लड़की थी, मेरी फ्रेंड थी, वो मुझे बोलती थी कि तू चल तू चल। तो हमेशा उसके स्टेटस पे मुझे यही दिखता था कि कोई बीएमडब्ल्यू के साथ फ़ोटो पोस्ट कर रहा है। Exactly guys, I am not lying. तो कोई मर्सिडीज़ के साथ डाल रहा है। तो भाई ने भी मुझे कल ये बात बताई कि ये सब सब फेक होता है। अ, अगर प्रोडक्ट बेचना तो आप सिंपली बेच दो ना कि हाँ साबुन है दस रुपए का ले लो, उसके पीछे आप बीएमडब्ल्यू क्यों दिखा रहे हो जो कि वो पॉसिबल नहीं है। Exactly that is the truth.
कुछ लोगों को ये लग रहा है कि ये लड़ाई मेरे और विवेक बिंद्रा के बीच में है, जबकि ऐसा कभी था ही नहीं। ये कुछ लोग समझ रहे हैं या वो खुद।